कंगना रनाट ने ट्वीट कर बताई अपनी स्ट्रगल की कहानी कहा 15 की उमर में छोड़ दिया था घर पिता ने नहीं दिया साथ तो लोग बोले कुछ तो कमी रही होगी अक्टरस कंगना रनाट अपनी फिल्मों से ज़्यादा बयान बाजी और सोशल मीडिया अक्टिविटी को लेकर चर्चा में रहती है कंगना को उनके सोशल मीडिया पोस्ट पर भी काफी ट्रोल किया जाता है अब कंगना ने एक बार फिर ट्वीटर पर एक ट्वीट शेयर किया है जसमें उन्होंने अपने स्ट्रॉगल की कहानी बताई तो लोग उस पर भी ट्रोल करने लगे कंगना ने अपनी ट्वीट में लिखा मैंने पंदरा साल की उमर में घर चोड़ दिया था और मेरे पिता ने मेरे स्ट्रॉगल में साथ देने से इंकार कर दिया मैं खुद पर निर्भर थी मुझे सोला साल की उमर में अंडर वर्ड माफिया ने पकड़ लिया 21 साल की उमर में मैंने अपनी जिन्दीगी के सभी विलन्स को कुचल दिया और मैं नैशनल अवार्ड जीच चुकी एक सफल एक्टरस और मुंबई के पॉश बांदरा इलाके में अपने पहले घर की मालिक बन चुकी थी कंगना के स्टेटस पर लोग उन्हें जम कर ट्रोल कर रहे हैं एक यूजर ने कंगना के ट्वीट पर कमेंट करते हुए लिखा आप में कुछ तो कमी रही होगी वरना कोई भी बाप अपने बच्चों से मूँ नहीं मोरता इसके अनावा लोग खुद अपने मूँ से तारीफ करने के लिए भी कंगना के खिचाई कर रहे हैं देखे कुछ कमेंट्स तो मियाराज नाम के ट्वीटर यूजर लिखते हैं इतने संगर्श के बाद इस फ्लॉप आंटी ने आखरकार अपने करियर को दलाली और चापलूसी में पाया तो एक यूजर ने लिखा हिंदी में बोलना के घर से भाग गई थी तो अरपन यादव नाम के ट्वीटर यूजर लिखते हैं इसको कहते हैं मूमिया मिठ्थू करना और एक बात आप सक्सेस्फुल जरूर हैं लेकिन देश की एकता तोडने में तो एक दूसरे यूजर ने लिखा इस कहानी में रितिक रोशन अदित्य पंचोली और अधियन सुमन का भी जिक्र कर देती तो एक यूजर लिखनी है कराश्टी प्रुसकार विजेता से एक राश्टी उब्दरफ तक यात्रा बलकि तवरित रही है तो एक यूजर ने लिखा दीदी सेंटेंस में मैं ड्रगिस्ट बन गई थी बाद में ये लिखना भूल गई हो आप ऐसे कितने ही सोशल मीडिया यूजर हैं जो कंगना के स्ट्वीट के बाद उनको ट्रोल करते हुए दिखाई दे रहे हैं आपकी क्या राय है खबरों के बारे में अपनी राय कामेंट सेक्शन में जरूर दे हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें बैल आइकन प्रेस करें ताकि हैर खबर आप तक जल से जल पहुंचे